हम आमकी लोण्जी बनाकर तयार करेंगे, इसको मीठा आम भी कहते हैं, ये खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है, इसके लिए हमने किलो कच्चा आम लिया है, उसको दो कर साप कर लिया है, अब हम उसको छील लेंगे और छील कर हम उसके बीज निकाल देंगे, उसके बारि अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे, आदा चम्मच राई डालेंगे, और उसमें एक चम्मच सौप डालेंगे, सौप डालने के बाद हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, जीरा डालने के बाद हम इसमें आधा चमच मेथी दाना डालेंगे और इन सब को हम अच्छी तरह से चटका लेंगे जब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएंगे तो हम इसमें कटे हुए आम डाल देंगे और उनको इस मसाले में दो मिनट तक मिलाएंगे मसाला भून कर तैयार हो गया है अब हम इसमें कटे हुए आम डाल देंगे और उनको हम दो मिनट तक इस मसाले में मिला लेंगे दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें पिसे हुए मसाले डालेंगे दो मिनट हो चुके है अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी डालेंगे एक चम्मच कासमीरी लाल मिरच डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे इसमें हम काला नमक भी डाल सकते हैं और दोनों नमक को आधाधा करके टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं हमने सादा ही नमक इसमें डाला है स्वाद के अनुसार नमक डालने के बाद हम इन सब को इसमें मिला लेंगे अच्छी तरह से मिल जाने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे मसाले को हमने अच्छी तरह से मिला लिया है और आम में मसाला लग चुका है अब हम इसमें दो कप पानी डालेंगे पानी डालकर हम इसे मिलाएंगे अभी हमने एक ही कप पानी डाला है लेकिन पानी कम लग रहा है हम दूसरा कप पानी भी इसमें डाल देंगे है इसलिए हमने कुल टोटल दो कप पानी डाला है पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इस पर धकन लगा देंगे जब तक इसमें उबाल आता है तब तक हम इस पर धकन लगा देंगे जब अच्छा सा उबाल आ जाएगा तब हम धकन को हटा देंगे इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है और ये गल भी चुके है अब हमने धकन को हटा दिया है अगर आपको मेरी ये लोंजी पसंद आए तो लाइक करे, सेयर करे और चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब करे अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे अगर आम ज़्यादे खटे हैं तो आप एक कप्द गुड़ डालिए अगर आम मीठे हैं तो उसमें कुछ कम गुड़ डाल दीजे गुड़ आपके स्वाद पर निर्वर करता है किसी को ज़्यादे मीठा पसंद होता है, किसी को कम गुड़ गुलने तक हम इसमें उबाल देंगे और एक चम्मच हम गरम मसाला डाल देंगे आप पूरा वीडियो देखा करें जिससे कोई चीज मिस ना हो और चीज बिलकुल परफेक्ट बने आम किलोंजी खाने के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है सभी लोग इसको लाइक करते हैं, बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं हम इसको अब ये तयार हो चुकी है, ठंडा होने पर ये गाड़ी हो जाएगी अब हम इसको किसी दूसरे बरतन में निकाल लेते हैं ठंडा होने पर इसका रसा भी काड़ा हो जाएगा हम इसको निकालने के बाद इसको ठंडा करेंगे और ये 15 दिन तक रुख जाती है अगर आप इसको फिरिज में रखें अब ये बन कर तयार हो गई है आम की लोंजी पूरी तरह से बन कर तयार हो गई है ये रेसेपी बहुत ही टेस्टी लगती है और खाने का स्वाद भी बढ़ाती है